जो हम पढ़ रहे हैं क्षितिज भाग एक, जो कि कक्षा नौवीं के लिए हिंदी की मुख्य पाठ्य पुस्तक है, और आज हम इसमें पढ़ हम इसमें करेंगे काव्य खंड के पाठ दस, जो कि ललित के द्वारा लिखा हुआ है वाख, और इसके हम प्रश्नोत्तर करेंगे। तो चलो बच्चों शुरू करते हैं। और इसी तरह के और वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, जिससे कि आपको वीडियो के नोटिफिकेशन तुरंत मिल जाए। तो इसमें जो प्रश्न पहला है, प्रश्न पहला, रस्सी यहाँ किसके लिए प्रयुक्त हुआ है और वह कैसी है, ठीक है। तो इसे हम कॉपी में करेंगे जिससे कि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। प्रश्न पहला है, रस्सी यहाँ किसके लिए प्रयुक्त हुआ है और वह कैसी है, ठीक है। तो प्रश्न यह है क्योंकि उस काव्य में रस्सी शब्द जो आया था तो वह किसके लिए प्रयुक्त हुआ और वह कैसी है, मतलब रस्सी कैसी है। तो इसका उत्तर होगा, रस्सी शब्द यहाँ मनुष्य के प्राण या सांसों के लिए प्रयुक्त हुआ है। तो रस्सी जो है किसके लिए प्रयुक्त हुआ है? मनुष्य के प्राण या सांसों के लिए प्रयुक्त हुआ है। और यह रस्सी बहुत कमजोर है, यह कब टूट जाएगी कुछ कहा नहीं जा सकता। तो बच्चों प्रश्न यह था कि रस्सियां किसके लिए प्रयुक्त हुआ है, तो हम बताएंगे कि रस्सी शब्द यहाँ मनुष्य के प्राण या सांसों के लिए प्रयुक्त हुआ है। और प्रश्न में था कि और वह कैसी है, तो यह रस्सी बहुत कमजोर है, यह कब टूट जाएगी कुछ कहा नहीं जा सकता, ठीक है। इसी प्रकार अब प्रश्न नंबर दूसरा है। प्रश्न दूसरा है, कवयित्री द्वारा मुक्ति के लिए किए जाने वाले प्रयास व्यर्थ क्यों हो रहे हैं? तो कवयित्री जो है मुक्ति पाना चाहती है, मोक्ष और इस भवसागर से पार पाना चाहती है, तो उसके लिए प्रयास कर रही है, तो उसके प्रयास जो है वो व्यर्थ क्यों हो रहे हैं, ठीक है। तो इसका उत्तर होगा, कवयित्री द्वारा मुक्ति के लिए किए जाने वाले प्रयास व्यर्थ हो रहे हैं क्योंकि उसकी उम्र बीतती जा रही है, समय निकलता जा रहा है और उसकी बात ईश्वर नहीं सुन रहे हैं। ईश्वर से मिलन के उसके सारे प्रयास व्यर्थ होते जा रहे हैं। क्यों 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 प्रयास व्यर्थ हो रहे हैं? क्योंकि जो कवयित्री मुक्ति चाहती है, ईश्वर से मिलना चाहती है, ठीक है, ईश्वर के मार्ग पर ही जाना चाहती है, लेकिन ईश्वर से उसका मिलन नहीं हो रहा है, उसकी उम्र बीतती जा रही है, समय निकलता जा रहा है और उसकी बात ईश्वर नहीं सुन रहे हैं। ईश्वर से मिलन के उसके सारे प्रयास व्यर्थ होते जा रहे हैं। तो इस प्रकार ये दोनों प्रश्नों के उत्तर है बच्चों, आसान है, आप एक दो बार पढ़ लोगे तो आपको अच्छे से याद हो जाएंगे। प्रश्न नंबर तीसरा है, कवयित्री का घर जाने की चाह से क्या तात्पर्य है? तो कवयित्री ने अपने पद में लिखा है घर जाने की चाह है उसको, तो घर जाने की चाह से कवयित्री का क्या तात्पर्य है? तो इसका उत्तर होगा, घर जाने की चाह से कवयित्री का तात्पर्य इस भव सागर से मुक्ति पाना और ईश्वर से मिलन से है, ठीक है। तो घर जाने से क्या तात्पर्य है? इस भव सागर से मुक्ति पाना और ईश्वर से मिलन से है। वह ईश्वर से मिलन को ही घर जाना की चाह के रूप में मानती है। तो उसका घर जो है वह ईश्वर ही है, ईश्वर से मिलन करना चाहती वो, इसलिए वह अपने घर जाना चाहती, मतलब ईश्वर के मार्ग पर ईश्वर के से मिलन करना चाहती है, इस भव सागर से मतलब संसार के सागर से मुक्ति पाना चाहती है, मोक्ष पाना चाहती है। तो इस प्रकार कवयित्री की चाह है कि वह घर जाना चाहती है, घर जाने की चाह है उसको। तो इसका उत्तर हमने लिखा बच्चों की घर जाने की चाह से कवयित्री का तात्पर्य इस भव सागर से मुक्ति पाना और ईश्वर से मिलन से है। वह ईश्वर से मिलन को ही घर जाना की चाह के रूप में मानती है, ठीक है। प्रश्न नंबर चौथा है, भाव स्पष्ट कीजिए। तो यहाँ हमें क और ख दो जो है पदों के पद दे रखे हैं, ठीक है। तो उससे हमें इस, इनका भाव स्पष्ट करना बच्चों। तो पहला जो क वाला है, जेब टटोली कोड़ी न पाई, ठीक है। तो इसके पद में यह लाइन थी कि जेब टटोली कोड़ी न पाई, तो हमें इसका भाव स्पष्ट करके बताना है। तो इसका उत्तर होगा, कवयित्री का मानना है कि उसने जीवन भर योग साधना और तपस्या करी है, फिर भी उसको ईश्वर प्राप्ति नहीं हुई है। इस प्रकार उसकी जेब जो कि ईश्वरीय ज्ञान रूपी है वह खाली है, ठीक है। ईश्वरीय जो ज्ञान रूपी उसकी जो जेब है वह खाली है, इसलिए लिखा कि जेब टटोली कोड़ी न पाई, है ना। जेब उसने टटोली, ईश्वर का मार्ग टटोला, ईश्वर से मिलन की के, के जो धन को टटोला तो वहां पर कुछ भी नहीं था। क्यों? क्योंकि कवयित्री जो है उसका मानना है कि उसने जीवन भर योग साधना और तपस्या करी है, फिर भी उसको ईश्वर प्राप्ति नहीं हुई है, उसे मोक्ष अभी तक प्राप्त नहीं हुआ है या उसका ईश्वर से मिलन नहीं हुआ है। इस प्रकार उसकी जेब जो कि ईश्वरीय ज्ञान रूपी है वह खाली है। अगला है इसमें ख वाला, ख वाला है खा खाकर कुछ पाएगा नहीं, न खाकर बनेगा अहंकारी। तो हमें इसका भाव स्पष्ट करना है बच्चों। तो इसका उत्तर होगा, मनुष्य जीवन भर भोग विलास में डूबा रहता है, विभिन्न प्रकार के भोग भोगने पर भी वह वास्तव में कुछ भी नहीं प्राप्त कर पाता है, ठीक है। इसीलिए लिखा है यहाँ पर खा खा कर कुछ पाएगा नहीं, मतलब विभिन्न प्रकार के भोग भोगने के बाद भी वह कुछ भी वास्तव में प्राप्त नहीं कर पाएगा, है ना। तो मनुष्य जीवन भर भोग विलास में डूबा रहता है, विभिन्न प्रकार के भोग भोगने पर भी वह वास्तव में कुछ भी नहीं प्राप्त कर पाता है। वह ईश्वरीय मार्ग से भी भटक जाता है, क्योंकि भोग विलास में डूबा हुआ मनुष्य जो है वह ईश्वरीय मार्ग या ईश्वर के मार्ग से भटक जाता है। उसी प्रकार जो दूसरी लाइन है, न खाकर बनेगा अहंकारी, तो इसका भाव इस प्रकार है कि इसी प्रकार न खाकर अर्थात त्याग करने से, तपस्या करने से भी तपस्वी अहंकारी हो जाते हैं। मतलब उनके मन में यह घमंड हो जाता है, यह अहंकार हो जाता कि हमने तपस्या करी, हमने त्याग करा है, और स्वयं को श्रेष्ठ मानने लगते हैं और ईश्वरीय मार्ग से भटक जाते हैं। तो दोनों ही स्थिति में ईश्वरीय मार्ग से भटक रहे हैं, क्योंकि खा खा कर कुछ पाएगा नहीं, मतलब बहुत अधिक भोग विलास में भी डूबे रहोगे तो कुछ प्राप्त नहीं होगा या ईश्वर की प्राप्ति नहीं होगी। उसी प्रकार न खाकर बनेगा अहंकारी, यदि आप बहुत अधिक त्याग करोगे, तपस्या में ही लगे रहोगे तो भी आपके मन में अहंकार आ जाएगा और दोनों ही स्थिति में ईश्वर का मार्ग आपसे ओझल हो जाएगा। इसलिए लिखा है कि मनुष्य जीवन भर भोग विलास में डूबा रहता है, विभिन्न प्रकार के भोग भोगने पर भी वह वास्तव में कुछ भी नहीं प्राप्त कर पाता है, वह ईश्वरी मार्ग से भी भटक जाता है। इसी प्रकार न खाकर अर्थात त्याग करने से, तपस्या करने से भी तपस्वी अहंकारी हो जाते हैं, स्वयं को श्रेष्ठ मानने लगते हैं और ईश्वरी मार्ग से भटक जाते हैं। तो इस प्रकार यह हमने इसका भाव स्पष्ट कर दिया है। अगला प्रश्न पांचवा है, बंद द्वार की साकल खोलने के लिए ललद्यत ने क्या उपाय सुझाया है? तो यहाँ पर उनके जो पद है उसमें उन्होंने बंद द्वार की साकल खोलने के लिए जो उपाय बताया है, तो इसका उत्तर होगा बंद द्वार की साकल खोलने के लिए ललद्यत ने उपाय सुझाते हुए बताया है कि मनुष्य को ना तो अधिक भोग विलास करना चाहिए, ना ही अधिक त्याग करना चाहिए। तो ना तो ना तो अधिक मनुष्य को ना तो अधिक भोग विलास करना चाहिए, ना ही अधिक त्याग करना चाहिए, बल्कि संयमपूर्ण जीवन जीते हुए सभी प्राणियों में समभाव या समानता का भाव रखना चाहिए। ठीक है, तो बंद द्वार की साकल खोलने के लिए ललद्यत ने उपाय यह बताया है कि मनुष्य को जो है, मनुष्य को ना तो अधिक भोग विलास करना चाहिए, मतलब ना तो अधिक उपभोग करना चाहिए या भोग विलास में डूबे रहना चाहिए, और ना ही अधिक त्याग या तपस्या में ही लगे रहना चाहिए, बल्कि संयमपूर्ण जीवन जीते हुए, ठीक है, संयमपूर्ण जीते जी, जीवन जीते हुए सभी प्राणियों में समभाव या समानता का भाव रखना चाहिए। इसी से बंद द्वार की साकल खुलेगी और मनुष्य को मोक्ष प्राप्त होगा, ईश्वरी मार्ग प्राप्त होगा और वह इस भवसागर से पार हो जाएगा। प्रश्न नंबर छह है, ईश्वर प्राप्ति के लिए बहुत से साधक हठ योग जैसी कठिन साधना भी करते हैं, लेकिन उससे भी लक्ष्य प्राप्ति नहीं होती। यह भाव किन पंक्तियों में व्यक्त हुआ? तो हमें यहाँ पर केवल ये बताना है कि इस प्रकार का भाव जो है किन पंक्तियों में व्यक्त हुआ है। तो इसका उत्तर होगा बच्चों, उपयुक्त भाव निम्न पंक्तियों में व्यक्त हुआ है। तो ये पंक्तियां हमने लिख दी है, आपकी पुस्तक की है। आई सीधी राह से गई न सीधी राह, सुषुम सेतु पर खड़ी थी बीत गया दिन आह, जेब टटोली कोड़ी न पाई, माझी को दू क्या उतराई। तो यहाँ पर सुषुम सेतु पर खड़ी थी, मतलब उन्होंने कठिन तपस्या करी थी, हठयोग की साधना करी थी। तो इस प्रकार के भाव यहाँ पर व्यक्त हुए हैं और फिर भी उन्हें लक्ष्य प्राप्ति नहीं हुई क्योंकि उन्होंने जेब टटोली, कोड़ी न पाई। ठीक है, इसका अर्थ भी हमने भाव स्पष्ट भी पहले कर दिया था। तो इन पंक्तियों के द्वारा भाव व्यक्त हुए हैं। अगला प्रश्न नंबर सातवां है, ज्ञानी से कवयित्री का क्या अभिप्राय है? ठीक है, कवयित्री ललध्यद ने अपने पद में ज्ञानी जो शब्द लिखा है तो वहां पर उनका क्या अभिप्राय है? तो इसका उत्तर होगा, ज्ञानी से कवयित्री का अभिप्राय है कि ज्ञानी वही है जो स्वयं को जानता है। ठीक है, ज्ञानी कौन होता है? ज्ञानी वही है जो स्वयं को जानता है, अर्थात जिसको आत्मज्ञान हो गया है। जो व्यक्ति हिंदू मुसलमान में भेद नहीं करता और कण कण में ईश्वर का वास समझता है, वही सच्चा ज्ञानी है। ठीक है बच्चों, यहाँ पे हिंदू मुसलमान में भेद नहीं करता से मतलब है कि विभिन्न धर्मों के बीच में कोई भेद नहीं करता, विभिन्न धर्मों के लोगों के बीच में कोई भेद नहीं करता और हर कण में उस एक ईश्वर का निवास समझता है, हर कण में ईश्वर को मानता है, वही सच्चा ज्ञानी है। ठीक है, तो यहाँ पर ज्ञानी से अभिप्राय है कवयित्री का कि ज्ञानी से कवयित्री का अभिप्राय है कि ज्ञानी वही है जो स्वयं को जानता है। ठीक है, ज्ञानी कौन होगा? जो स्वयं को जानता, मतलब जिसमें आत्मज्ञान है, अर्थात जिसको आत्मज्ञान हो गया है। जो व्यक्ति हिंदू मुसलमान में भेद नहीं करता और कण कण में ईश्वर का वास समझता है, वही सच्चा ज्ञानी है। इसके बाद बच्चों रचना और अभिव्यक्ति वाले भाग में प्रश्न नंबर जो आठवां है, इनके उत्तर आप अपने मन से भी लिख सकते हो। तो इसमें यहाँ पर पूछा गया है, हमारे संतों, भक्तों और महापुरुषों ने बार बार चेताया है कि मनुष्यों में परस्पर किसी भी प्रकार का कोई भेदभाव नहीं होता, लेकिन आज भी हमारे समाज में भेदभाव दिखाई देता है। ठीक है, तो आज भी हमारे समाज में भेदभाव दिखाई देता है। अब यहाँ पर दो प्रकार के प्रश्न पूछे गए हैं। तो जो क है, आपकी दृष्टि में इस कारण देश और समाज को क्या हानि हो रही है? तो ये जो भेदभाव की भावना है लोगों के बीच में, तो इस कारण से देश और समाज को क्या हानि हो रही है, इसका उत्तर हमें देना है। और उसके बाद ख है, आपसी भेदभाव को मिटाने के लिए अपने सुझाव दीजिए। तो इनके उत्तर करते हैं अब हम। जो क है, आपकी दृष्टि में इस कारण देश और समाज को क्या हानि हो रही है? तो आपसी भेदभाव के कारण देश और समाज को क्या हानि हो रही है, इसका उत्तर होगा, इस कारण देश और समाज को कई प्रकार की हानि हो रही है। जैसे, ठीक है बच्चों, आप इसका उत्तर अपने मन से लिख सकते हो, हमने कुछ पॉइंट लिखे हैं, आप भी अपने मन से लिख सकते हो। ठीक है, तो पहला है, देश में जाति पाति व धर्म के कारण लोग आपस में झगड़ते रहते हैं, जिससे समाज का विकास नहीं हो पाता, क्योंकि वो आपस में लड़ते झगड़ते ही रहते हैं। जाति पाति के बीच में जो भेदभाव की भावना होती है, उसके कारण समाज का विकास भी नहीं हो पाता।
ठीक है, दूसरा है, भेदभाव के कारण समाज अलग अलग भागों में बढ़ जाता है और उनमें मनमुटाव हो जाता है। तो समाज यहाँ पर अलग अलग भागों में बढ़ गया है, ठीक है। अलग अलग धर्म के लोग अलग अलग भाग में बढ़ जाते हैं अलग अलग जाति के अलग अलग भाग में बढ़ जाते हैं और उनमें मनमुटाव की भावना रहती है। तीसरा है, धर्म के भेदभाव के कारण हिंसा होती है, जिससे कई लोग मारे जाते हैं ना, जिसमें कई लोग मारे जाते हैं तो हिंसा होती है, ठीक है। धर्म के बीच में जो लड़ाइयाँ होती है, एक धर्म के लोग दूसरे धर्म के विरुद्ध यदि कुछ भी आपस में झगड़ा होता है तो हिंसा हो जाती है और उसमें कई लोग जो बेकसूर लोग हैं वो भी मारे जाते हैं और कोई कारण भी नहीं स्पष्ट होता उसमें, ठीक है। चौथा है, इसे देश और समाज में अविश्वास की भावना बढ़ने लगती है, ठीक है, देश और समाज में अविश्वास की भावना भी बढ़ने लगती है। इसके अलावा और भी पॉइंट आप अपने मन से भी लिख सकते हो। ख वाला है, आपसी भेदभाव को मिटाने के लिए अपने सुझाव दीजिए। तो इसका उत्तर हो सकता है बच्चों, आपसी भेदभाव को मिटाने के लिए सुझाव। ये सुझाव आप अपने मन से लिख सकते हो बच्चों, क्योंकि रचना और अभिव्यक्ति वाला भाग है। तो इसमें पहला, देश में किसी भी जाति या धर्म को संरक्षण न देकर सबके प्रति समानता की भावना रखनी चाहिए। दूसरा है, अलग अलग धर्मों के स्थान पर मानव धर्म का पालन करना चाहिए। तीसरा है, सांप्रदायिक आधार पर होने वाले झगड़ों पर सख्त कानून लागू करना चाहिए, जिससे कि इस प्रकार के झगड़े कम हो या हो ही नहीं।